Hello everyone, आज के हम व्लॉग में 6 weeks of pregnancy में क्या changes नजर आते हैं वो देखने वाले 6 weeks of scan काफी exciting रहता है क्योंकि इस scan में heartbeat नजर आती है और heartbeat सुनाई देती है तो हम लोग ये pregnancy के ये stage में हम ये discuss करेंगे के patient को क्या symptoms रहते हैं और embryonic age या scan में क्या changes नजर आते हैं symptoms जैसे के आपको 5 weeks जैसे ही pregnancy आपकी confirm हो जाती है urine या blood test में और शुरू के 5 weeks of scan में जो sack नजर आता है और योग sack नजर आता है अब आगे बढ़ते में fetus का भी growth नजर आता है तो ये embryonic age में जो scan में नजर आने के चीज़े हैं वो हम आज के vlog में दिखाएगे आपको तो fetus का size भी बढ़ जाता है, heartbeat नजर आ जाती है तो आगे हम इसके साथ साथ जो changes हम देखना है pregnancy के scan में वो आपको बताएंगे और ये scan हम usually viability scan होते हैं इसको क्योंकि confirm करना रहता है कि fetus alive है या नहीं है और हर एक pregnancy में जब healthy रहती है तो 6 weeks के आसपास heartbeat आ जाना चाहिए तो ये आज की मैं आपको live video बताऊंगी जो scan के अंदर कैसे नजर आता है और symptoms भी जो patient के रहते हैं जो 5 weeks में आ जाते हैं जैसे vomiting sensation रहना ठकावट रहना और body pain होना ये सब symptoms अभी भी continuation में रहते हैं तो patient को हम supplement जो लिके देते हैं वो ही supplements continue रहना है जैसे folic acid है vomiting sensation के लिए जो दवाई है और उसके साथ साथ आप अच्छी diet लेते रहना है healthy diet आप junk food avoid करना है और बाहर के oily food spicy food avoid करना है और आपको जो test करवाने के लिए बोलते है six weeks पे वो test investigations करवाना है क्योंकि किसी को अगर thyroid है या anemic है या कुछ यह तो आप यह देखिए कि कैसे नजर आ रहा है यहाँ पे जो fetus की growth होई है वो fetus अंदर नजर आ रहा है sack के अंदर यह uterus के अंदर जो sack है वो जैसे हम five weeks में देखे थे अब वो भी size बड़ा हो गया है और यह fetus अंदर नजर आ रहा है जिसके अंदर हमारे को heartbeat नजर आएगी और यह साथ में जो आपको दिख रहा है यह yoke sack है यह yoke sack fetus के साथ gestational sack में रहता है अब आपको doppler पे नजर आएगा कि इसके अंदर heartbeat यह heartbeat जो है यह heart baby के अंदर start हो जाती है six weeks के आसपास तो यह confirm होता है कि pregnancy healthy है कभी कपार pregnancies में six weeks के आसपास आपको implantation bleeding भी नजर आती है जो के normal है तो इससे घबराये मत और देखिए क्या आप कितना अच्छा heartbeat नजर आ रही है fetus में यह काफी exciting रहता है couples के लिए तो आप लोग अपने regular check up के लिए जाए और regular scan और supplements लेते रहिए thank you for watching this video